एवरीवन मैं आपसे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्कस करने आई हूँ। मेरे दिल में बहुत कुछ चल रहा है और ये चीज़ मैं आपसे इंपॉर्टेंट है डिस्कस करना और आपका पॉइंट ऑफ़ व्यू जानना। तो गाइस टॉप टू और टॉप थ्री के बीच में मैं बात करने वाली हूँ प्रतीक सहजपाल और करण कुंद्रा की। So guys Karan Kundra top three में पहुँचे, पर टॉप थ्री की टॉप टू की रेस से बाहर हो गए। तो गाइस कल रात में और आज दिन में दोनों कंटेस्टेंट मैं प्रतीक सहजपाल और करण कुंद्रा की बात कर रही हूँ इंटरव्यू में गए। एक दोनों, दो ऐसे चैनल का नाम, मैं चैनल का नाम नहीं लूँगी बट मैं यहाँ बोलूँगी कि दोनों डिबेट्स के चैनल थे जहाँ पे डिबेट्स होते थे, जैसे जैसे हम जैसे ऑडियंस जाकर वहाँ पे अपना पॉइंट ऑफ़ व्यू रखते थे, डिबेट्स होती थी। दोनों बड़े चैनल, दोनों किसी से कम नहीं। एक चैनल पे प्रतीक सहजपाल गए, एक चैनल पे करण कुंद्रा गए। प्रतीक सहजपाल जब गए वहाँ पे तो वहाँ पे जो व्यूज़ मैक्सिमम गए थे, जो ऑडियंस उनको लाइव देख रहे थे, सेवन थाउज़ेंड से ऊपर नहीं गया। मैं अगर दूसरे चैनल की बात करूँ जिस पे करण कुंद्रा गए थे, वहाँ पे सिक्सटीन से अबव गया, सेवनटीन सिक्सटीन ऐसे ही गया मैक्सिमम। मैंने जाकर देखा कितने व्यूज़ थे। तो गाइज करण कुंद्रा टॉप थ्री में पहुँचे पर टॉप टू नहीं पहुँचे, प्रतीक सहजपाल उनको हरा दिया। इंस्टाग्राम में लाइव की बात करें तो प्रतीक सहजपाल का 49 के करण कुंद्रा को वन लाख से अबव। तो कौन सा ऑडियंस है जो करण कुंद्रा को देख रहे हैं इंस्टा पे भी और यूट्यूब पे भी, पर उनको वोट नहीं किया? मुझे समझ नहीं आया यहाँ पे, बिल्कुल समझ नहीं आया। आप कुछ कमेंट करना चाहो तो कमेंट कर सकते हो।